नमस्कार दोस्तों, IOC की राइट इशू न्यूज़ के साथ दो बड़ी खबर लगा रहा हूँ, लेकिन उससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और अगर चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए। IOC RIGHT ISSUE के जरिए पच्चीस हज़ार करोड़ रुपए जुटाएगी। इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन IOC ने राइट इशू के जरिए पच्चीस हज़ार करोड़ रुपए तक जुटाने की योजना की घोषणा की है। यह इशू मौजूदा शेयरधारकों के लिए खुला होगा और इसकी कीमत मौजूदा <clears throat> बाजार मूल्य से छूट पर होगी। इस इशू से प्राप्त आय का उपयोग कंपनी की पूंजीगत व्यय योजनाओं पर वित्त पोषित करने के लिए किया जाएगा, जिसमें इसकी नवीकरणीय ऊर्जा पोर्टफोलियो का विस्तार और इसके ईवी चार्जिंग बुनियादी ढांचे का विकास शामिल है। आईओसी सन मोबिलिटी के साथ बैटरी स्वैपिंग संयुक्त उद्यम में 1800 करोड़ रुपए का निवेश करेगी। आईओसी ने इलेक्ट्रॉनिक वाहन के वाहनों के लिए बैटरी स्वैपिंग नेटवर्क विकसित करने के लिए सन मोबिलिटी के साथ एक संयुक्त उद्यम में 1800 करोड़ रुपए निवेश करने की योजना की घोषणा की है। संयुक्त उद्यम पूरे भारत में बैटरी स्वैपिंग स्टेशन स्थापित करेगा और ईवी उपयोगकर्ताओं को इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल उपयोगकर्ताओं को बैटरी लीजिंग और स्वैपिंग सेवाएं भी प्रदान करेगी। सन मोबिलिटी में निवेश आईओसी का एक रणनीतिक कदम है। इलेक्ट्रिक वाहनों को अपनाने के लिए बैटरी स्वैपिंग का एक प्रमुख तकनीक है। सन मोबिलिटी में आईओसी के निवेश से उसे इस बाजार में मजबूत पकड़ मिलेगी। आईओसी दिल्ली एनसीआर में 100 इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल चार्जिंग स्टेशन स्थापित करेगी। आईओसी ने दिल्ली एनसीआर में 100 इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल स्टेशन स्थापित करने की योजना की घोषणा की है। आईओसी ईंधन स्टेशनों पर स्थापित किए जाएंगे और तेज तर, तर चार्जर और धीमे चार्जर से सुसज्जित होंगे। स्टेशन 2023 के अंत तक चालू हो जाएंगे। इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल चार्जिंग स्टेशनों की स्थापना आईओसी के लिए एक आवश्यक कदम है। जैसे जैसे इलेक्ट्रिक वाहनों की मांग बढ़ती है, आईओसी को अपने ग्राहकों को चार्जिंग इंफ्रास्ट्रक्चर उपलब्ध कराने की आवश्यकता होगी। दिल्ली एनसीआर में 100 इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल चार्जिंग स्टेशन स्थापित करना एक अच्छी शुरुआत है। कंपनी सक्रिय रूप से अपने परिचालन का विस्तार कर रही है और नए प्रौद्योगिकी में निवेश कर रही है। यह आईओसी और भारतीय ऊर्जा क्षेत्र के भविष्य के लिए एक सकारात्मक संकेत है। अब इसके लिए अपॉर्चुनिटी क्या है?
तेल की वैश्विक मांग बढ़ सकती है, जिससे आईओसी को फायदा होगा। भारतीय अर्थव्यवस्था आगे बढ़ सकती है, जिसका फायदा फायदा आईओसी को भी होगा। इलेक्ट्रॉनिक वाहनों को अपनाने में तेजी आ सकती है, जिससे आईओसी के लिए नए अवसर पैदा होंगे। कुल मिलाकर मेरा मानना है कि आईओसी के लिए दृष्टिकोण सकारात्मक है। कंपनी वैश्विक और भारतीय ऊर्जा क्षेत्रों की वृद्धि के से लाभ उठाने के लिए अच्छी स्थिति में है।